Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम देख रहे हैं introduction to microbiology SSC class 10 science 2 chapter number 7। आज देखेंगे इसका लेक्चर नंबर 2, जिसमें बात करेंगे पेज 79 और 80 पे आने वाले आइटम्स के बारे में। कौन सी आइटम है? Bread production, ब्रेड किस तरह बनता है, vinegar production, beverages, कुछ टाइप के ड्रिंक्स किस तरह बनाए जाते हैं, microbial enzymes क्या होते हैं एंड कहां पे यूज किए जाएंगे, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। If you are new to the channel, subscribe करना मत भूलना, शेयर करना वीडियो को, लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ब्रेड की। पाव बचपन से खा रहे हैं, अभी भी खा रहे हैं, मरते दम तक खाते रहेंगे। It is a very important part of our lifestyle and there are different types of bread. भिन्न भिन्न प्रकार के ब्रेड होते हैं एंड ये सारे ब्रेड बनते हैं from flour of cereals. Cereal मतलब क्या? ग्रेन्स। व्हीट ग्रेन हो गया फॉर एग्जाम्पल, तो उसका जो आटा है फ्लावर, उसमें से ब्रेड बनाया जाएगा। अब ब्रेड बनाना कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बना के देख लेते हैं। सबसे पहले मुझे डो बनाना है, आटा गूंदना है, तो मैं पाउडर आटा लूंगा हमारा एंड उस आटे के अंदर, फ्लावर के अंदर I will add water, पानी। फिर स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, सॉल्ट। सॉल्ट के साथ साथ we will add other necessary materials. कुछ फ्लेवर का सब्सटेंस हो गया, आपने कुछ फ्लेवर डाला, एसेंस डाला, ऑयल डाला अंदर, या फिर कुछ स्पाइस डालना है, मसाला डालना है, ये सारी चीजें आपने ऐड कर दी। अब हमें सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऐड करना है यहां पे, and that is baker's yeast. Yeast के बारे में हमने पढ़ा हुआ है, याद करना वो दिन आपको जब मैंने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ाया था, life processes in living organism part 2 में। ईस्ट क्या होता है? It is a unicellular fungus जो बडिंग से रिप्रोड्यूस करता है, ये हमने पढ़ा हुआ है। अब मैं आपको ईस्ट का साइंटिफिक नेम बताऊंगा, ध्यान से सुनना। सुनो, काफी प्यारा सा क्यूट सा जबड़ा तोड़ नाम है, ब्रेक करके पढ़ेंगे, मेरे साथ साथ रिपीट करते हुए पढ़ना। Sac, S A C, sac, sac caro, saccaro, Saccharomyces, Saccharomyces cerevisiae, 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 Saccharomyces cerevisiae. काफी डिफिकल्ट थोड़ा सा स्पेलिंग वाला नाम है, इसको पांच पांच बार लिखना डिक्टेशन की तरह, तब जाके याद होगा। प्लेन जाने दो, आवाज आ रहा है प्लेन का? गया। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप एग्जाम में माइक्रोब का नाम लिख रहे हो तो आपको दो बातें याद रखनी है। पहली बात, माइक्रोब के नेम में दो वर्ड हैं, सैकरोमाइसिस सेरिविसिए। तो पहला वर्ड जो है ना सैकरोमाइसिस, उसका फर्स्ट अल्फाबेट एस कैपिटल रहेगा, दिख रहा है एस कैपिटल है। एंड उसका जो दूसरा वर्ड है सेरिविसिए, उसका फर्स्ट अल्फाबेट स्मॉल रहेगा, सी स्मॉल है। तो फर्स्ट वर्ड का first alphabet will be capital, ये हमें याद रखना है, पहली बात। एंड दूसरी बात, एग्जाम में जब आप लिख रहे हो ये नाम तो उसको आपको अंडरलाइन करना है। अपने नोटबुक में भी अगर आप प्रैक्टिस के लिए लिख रहे हो तो उसको अंडरलाइन करना, ठीक है। ये दो बातें हमें याद रखनी है, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां तक की कहानी समझ गई, ये सारी चीजें हमने ऐड कर दी, हमने ईस्ट भी ऐड कर दिया, लेकिन क्यों किया ऐड, क्या मजा आया? मजा आना चाहिए। तो सुनो, हमारा जो आटा था ना, फ्लावर, उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स होगा। ये कार्बोहाइड्रेट का क्या होगा, फर्मेंटेशन होने वाला है। कौन करेगा फर्मेंटेशन? ईस्ट करेगा। फर्मेंटेशन क्या होता है याद करना, breakdown of a chemical, right, breakdown of a chemical by a micro organism, उसको हम बोलते हैं फर्मेंटेशन। एंड कार्बोहाइड्रेट भी एक टाइप का शुगर ही है, तो कहना ही से शुगर को हम ब्रेक करेंगे, शुगर का फर्मेंटेशन करेंगे, हमें दो चीजें मिलेंगी। अच्छा, मैं नहीं करूंगा फर्मेंटेशन, ईस्ट करेगा। तो शुगर के फर्मेंटेशन से हमें दो चीजें मिलेंगी, एक है carbon dioxide CO2, gas produce होगा। तो आपका जो आटा है डो, उसके अंदर गैस बन रहा है तो वो आटा फूलेगा, ठीक है ना, फुग्गे की तरह फूल जाएगा। एंड दूसरी बात, हमें मिलेगा ethanol. Ethanol is a type of alcohol, it is a type of दारू, राइट। तो एक और बार फटाफट बता दो भाई, शुगर का फर्मेंटेशन किया तो दो चीजें मिली, carbon dioxide gas plus ethanol, that is a type of alcohol. यहां तक कहानी समझ गई? तो मैंने समझ लो आटे को साइड में रख दिया दो तीन घंटे के लिए, तो कैन you see वो फूल रहा है, the dough will rise up, rise up मतलब क्या, expand, due to carbon dioxide. And जब इस आटे को लेके मैं ओवन में डाल दूंगा, उसको मैं बेक करूंगा, तो क्या होगा भाई, उसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप्ड है वो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आने लगेगी एंड तुम्हारा जो ब्रेड बनेगा वो कैसा बनेगा, फूला हुआ, the bread will become spongy. And जब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाएगी ब्रेड के तो होल्स हो जाएंगे बहुत सारे। तो ब्रेड को आप जब भी देखते हो तो आपको बहुत सारे छेद दिखते हैं, उसमें होल्स दिखते हैं। ये होल्स किसने बनाए? कार्बन डाइऑक्साइड गैस ने बनाए हैं। ठीक है बच्चों, यहां तक कहानी समझी। एक आखिरी सवाल बताऊंगा आपको, पूछूंगा। हमने जब फर्मेंटेशन किया तो हमें दो चीजें मिली, carbon dioxide and ethanol. Carbon dioxide तो एस्केप हो गया, ब्रेड हमारा स्पॉन्जी हो गया, लेकिन अल्कोहल का क्या हुआ, एथेनॉल किधर है? एक दिन अगर मेरे को क्वार्टर नहीं मिला तो मैं दो पैकेट ब्रेड खा के ऐसा टल्ली होके झूमेगा क्या? नहीं, बिकॉज जब हम ब्रेड को बेक कर रहे हैं ओवन के अंदर तो उसमें जो एथेनॉल है वो भी इवेपोरेट हो जाएगा, वेपराइज हो जाएगा।
समझ रहे हो? तो दारू नहीं मिला तो ब्रेड खाने का, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज इसके अंदर अल्कोहल नहीं है। क्लियर? ब्रेड बन गया। अच्छा, दूसरी बात, कॉमर्शियल बेकरी इंडस्ट्री जो होती है, बड़ी बड़ी बेकरीज होती हैं जहां पे लार्ज स्केल पे ब्रेड बनाए जाते हैं, वहां पर कॉम्प्रेस्ड ईस्ट यूज किया जाता है। एक ब्लॉक होता है, चीज का कैसा ब्लॉक आता है हमारे पास, वैसा ईस्ट का एक ब्लॉक होता है, राइट। एंड इसको इमीडिएटली यूज करना है, इसको हम ज्यादा टाइम तक रख नहीं सकते बिकॉज इसके अंदर पानी होता है, वाटर कंटेंट ज्यादा होता है, ठीक है बच्चों। लेकिन अगर मैं घर पे ब्रेड बना रहा हूं, डोमेस्टिक यूज, तो अगर घर पे मुझे ब्रेड बनाना है तो I can not use compressed yeast because मैं रोज रोज ब्रेड नहीं बनाता, तो कॉम्प्रेस्ड ईस्ट को घर पे मैं स्टोर नहीं कर सकता ज्यादा टाइम तक। तो डोमेस्टिक यूज के लिए हम ड्राई ग्रैन्युलर ईस्ट यूज करेंगे। ईस्ट का पाउडर आता है, ड्राई पाउडर, एंड इसको आप जितना चाहिए उतना टाइम तक स्टोर कर सकते हैं एंड जब चाहे यूज कर सकते हो। क्लियर है? सिंपल है बात। घर पे यूज करना है, domestic use, dry granular yeast. Commercial bakery वाले क्या यूज करते हैं? बड़ा बड़ा ब्लॉक्स यूज करते हैं, कॉम्प्रेस्ड ईस्ट। एक और बात, ये जो कॉम्प्रेस्ड ईस्ट है इसके अंदर कुछ यूजफुल कंटेंट्स भी ऐड किए हुए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, थोड़ा कुछ कार्बोहाइड्रेट, थोड़ा फैट्स, थोड़ा प्रोटीन्स, थोड़ा विटामिन्स एंड थोड़ा मिनरल्स, ये सारा न्यूट्रिएंट्स भी कॉम्प्रेस्ड ईस्ट के अंदर ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं इस ब्लॉक को, कॉम्प्रेस्ड ईस्ट को यूज करके हमारा ब्रेड बनाता हूं तो वो सारा न्यूट्रिएंट्स भी ब्रेड के अंदर आ जाएगा, तो हमारा जो ब्रेड है वो कैसा बनेगा? न्यूट्रिटिव बनेगा, ठीक है। सिंपल, हमारा ब्रेड कैसा बन गया? न्यूट्रिटिव बन गया। ये हो गई पूरी ब्रेड की कहानी यहां समाप्त। अब एक थोड़ी सी कहानी दूसरी बताता हूं। मान लो कि आप रेस्टोरेंट में या फिर होटल में चाइनीज फूड खाने के लिए गए हो, आपने मोमोज, मंचूरियन, फ्राइड राइस, फलाना ढिमकाना कुछ भी मंगाया, तो फूड के साथ आपको Soya Sauce भी मिलेगा एक बॉटल में छोटे, आपको वो विनेगर भी देगा, खट्टा खट्टा होता है ना विनेगर। एंड चाइनीज फूड बनाते वक्त उसके अंदर एक सॉल्ट ऐड किया जाता है, अजीनोमोटो, सुना होगा आपने, काफी कंट्रोवर्शियल सॉल्ट है, बहुत सारी रिसर्च है जो बोलती है कि ये तुम्हारे बॉडी के लिए हार्मफुल है, तुम्हारे नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। कुछ कंट्रीज में बैन हो गया है, हमारे कंट्री में बैन नहीं हुआ है, अभी भी यूज होता है, तो ज्यादा चाइनीज फूड मत खाया कीजिए बाहर जाकर, ठीक है। मैगी के अंदर भी होता है ऐसा बोलते हैं, I am not sure. Ajinomoto का साइंटिफिक नेम देखो, monosodium glutamate, monosodium glutamate. And ये तीनों चीजें, soya sauce, vinegar and Ajinomoto, all of these three things are produced by microbial fermentation. किस तरह से बनती हैं वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। यहां तक की कहानी समझ में आ गई है तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Vinegar production, देखो अलग-अलग टाइप के विनेगर्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स, एंड विनेगर पूरे वर्ल्ड में हर एक कंट्री में यूज किया जाता है।
Vinegar is used in each country of the world to impart a sour taste to the food materials. Food को खट्टा करने के लिए, सार टेस्ट देने के लिए विनेगर को यूज किया जाता है। तो आप मुझे सोचकर बताना, अगर विनेगर खट्टा है तो उसमें कोई ना कोई एसिड होगा। हमें पता है acid have a sour taste, मतलब विनेगर में भी एसिड है। एंड एक बात आपको बता देता हूं, एसिडिक कंडीशन में हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो नहीं होते। आई रिपीट, एसिडिक कंडीशन में हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो नहीं होते and that is the reason vinegar को यूज किया जाता है as a preservative. Vinegar is used for the preservation. Preservation मतलब बचा के रखने के लिए, preservation of pickle, sauce, ketchup, chutney etcetera. इन सारी चीजों में अगर आप विनेगर को ऐड कर दोगे तो ये सारी चीजें प्रिजर्व हो जाएंगी, खराब नहीं होंगी। ठीक है। फिर मैंने आपको बोला विनेगर में एसिड है। कौन सा एसिड है सुनो, chemically vinegar is 4% acetic acid. Acetic acid का फॉर्मूला भी दिया हुआ है, C H three C O O H, carboxylic acid है वो, ठीक है। C H three C O O H छत्री कुह, याद रखने के लिए बता रहा हूं, छत्री सी एच थ्री कुह सी ओ ओ एच। अब आप पूछोगे 4% एसिटिक एसिड का मतलब क्या, तो सुनो एक हिसाब बता देता हूं आपको। मान लो कि मेरे, मेरे पास एक 100 एम एल विनेगर की बॉटल है, कितना, 100 एम एल। उस बॉटल में 96 एम एल रहेगा वाटर एंड 4 एम एल रहेगा प्योर एसिटिक एसिड। तब जाके वो जो सॉल्यूशन बनेगा वो 4% एसिटिक एसिड सॉल्यूशन कहा जाएगा। हिसाब नहीं समझाए तो एक और एग्जांपल सुनो, 100 एम एल विनेगर का बॉटल है, उसमें से 90 एम एल वाटर है एंड 10 M L pure acetic acid है, तो वो जो सॉल्यूशन बनेगा उसको मैं क्या बोलूंगा, 10% एसिटिक एसिड। हिसाब समझ रहे हो, जितना प्योर एसिटिक एसिड हमने पानी के साथ मिक्स किया है उतना परसेंट का सॉल्यूशन बनता है। तो 4% एसिटिक एसिड क्या है, it is a very dilute solution of acetic acid. ठीक छे, बेसिक बेसिक बातें समझ में आ गई। तो विनेगर बना के देख लेते हैं। अब विनेगर प्रोड्यूस करने के लिए मुझे चाहिए शुगर, शुगर का एक सोर्स। तो क्या वो शुगर मुझे फ्रूट जूस से मिल सकती है? Can I use fruit juice as a source of sugar? Yes. Second source, maple syrup. Maple syrup is very similar to honey, मध जो होता है ना उसके जैसा ही होता है, लेकिन मेपल सिरप हमें मेपल ट्रीज में से मिलता है। एंड ये मैक्सिमम मेपल ट्रीज कहां पर हैं? कनाडा में। तो Canada is the largest producer of maple syrup. ठीक है, कनाडा के नेशनल फ्लैग पे मेपल का लीफ है ना, देख लो चाहिए तो गूगल कर लो, मेपल सिरप हो गया। एंड तीसरा स्टार्च ऑफ द रूट्स। मान लो कि मेरे पास एक स्वीट पोटैटो है, रताड़ू, स्वीट पोटैटो को अगर ड्राई कर दिया, उसका पाउडर बना दिया, तो उस पाउडर में क्या होगा? स्टार्च। किसका स्टार्च? रूट का, स्टार्च ऑफ रूट। ये एक हमारा सोर्स है। एंड एक और सोर्स है शुगर मोलासेस। हमारे घर पे जो व्हाइट शुगर होती है, चीनी, that sugar is obtained from sugar cane juice. ठीक है, तो during that process, during the production of sugar, एक बाय प्रोडक्ट बनता है, एक वेस्ट प्रोडक्ट बनता है, that is called as sugar molasses. एकदम थिक डार्क ब्लैक कलर का सिरप जैसा होता है, एकदम थिक लिक्विड होता है शुगर मोलासेस। तो ये हमारे सोर्स हैं शुगर के। ठीक है, विनेगर बनाने के लिए दो बार फर्मेंटेशन किया जाएगा। कितनी बार? दो बार। तो हमारा जो फर्स्ट फर्मेंटेशन है, इसके लिए हम यूज करेंगे हमारा प्यारा ईस्ट, सैकेरोमाइसिस सेरिविसिए। अब याद करो, शुगर का जब फर्मेंटेशन होता है तो दो चीजें बनती है, carbon dioxide and ethanol. Carbon dioxide तो गैस है, उड़ जाएगी, तो बचेगा क्या? टैंक के अंदर क्या बचेगा? एथेनॉल बचेगा। तो फर्स्ट फर्मेंटेशन करने के बाद मुझे क्या मिला? एथेनॉल मिला। ठीक है, इस एथेनॉल को हम कोपचे में लेंगे। सुनो, अभी एथेनॉल को कन्वर्ट करके मुझे एसिटिक एसिड प्रोड्यूस करना है, एंड फॉर दैट कन्वर्जन मैं और दो bacteria यहां पे ऐड करूंगा। दो bacteria, एसिटोबैक्टर, नाम लिखते जाइए पांच पांच बार, एसिटोबैक्टर प्लस ग्लूकैनोबैक्टर, एंड ये दोनों मिलकर करेंगे माइक्रोबियल डिग्रेडेशन। डिग्रेडेशन मतलब कन्वर्जन, एथेनॉल का कन्वर्जन होकर हमें क्या मिलने वाला है? Acetic acid. कहानी समझ रहे हो? एसिटोबैक्टर, ग्लूकेनोबैक्टर एथेनॉल को कन्वर्ट करके एसिटिक एसिड बना कर देते हैं। लेकिन यहां पे भी आपको कुछ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स मिलेंगे, कुछ बाय प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो मुझे नहीं चाहिए। मुझे क्या चाहिए? एसिटिक एसिड चाहिए। तो अब इन दोनों को मुझे सेपरेट करना है, acetic acid and by product को अलग करना है। आपकी जो टेक्स्ट बुक है ना, काफी अजीब है, काफी अजीब तरीके से बनाई गई है। इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जिसका मीनिंग आप कहीं पे भी इंटरनेट पे ढूंढ लो आपको नहीं मिलेगा। किसने बनाया है टेक्स्ट बुक मुझे तो नहीं पता, लेकिन जिस किसी ने बनाया है, कौन सा माल फूक कर, कौन सा सस्ता नशा करते हुए बनाया है, I don't know. Now I tell you what happened. Acetic acid and by product को सेपरेट करने के लिए टेक्स्ट बुक में बोला है कि there is a process called rarefaction. Rarefaction से acetic acid and by product separate हो जाते हैं। लेकिन ये वर्ड रेयरफैक्शन, इसका मीनिंग कहीं पे भी ढूंढ लो इंटरनेट पे आपको नहीं मिलेगा। In reference to acetic acid production, research paper भी पढ़ लिए, वहां पे भी उसका मतलब नहीं मिला।
If there is any teacher who is watching this video and अगर आपको पता है या फिर एक स्टूडेंट किसी आपको पता है इसका मीनिंग क्या है, तो प्लीज कमेंट्स में डाल देना, मुझे भी पता चल जाएगा, सबको पता चल जाएगा। अगर आपको पता है तो प्लीज डाल देना। लेकिन एक एक्सप्लेन करने के पॉइंट से आपको बता देता हूं कि इसका एक मतलब ऐसा निकाला जा सकता है। एसिटिक एसिड जो है ना उसका डेंसिटी ज्यादा होता है, तो एसिटिक एसिड नीचे के लेयर में सेटल हो जाएगा एंड बाय प्रोडक्ट्स ऊपर के लेयर में रहेंगे। आई रिपीट, एसिटिक एसिड का डेंसिटी ज्यादा है तो वो नीचे सेटल हो रहा है, बाय प्रोडक्ट्स ऊपर हैं, तो हम एसिटिक एसिड को नीचे से सेपरेट कर सकते हैं। ये एक तरीका यहां पे यूज किया जा सकता है। एंड एक और तरीका है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन से भी लिक्विड्स को सेपरेट किया जा सकता है। ठीक है, टेक्स्ट बुक में क्या दिया है, रेरिफैक्शन से acetic acid and by product को सेपरेट किया। ठीक है, चलो फिर ये जो एसिटिक एसिड हमें मिला, can you see it is coloured, उसमें कुछ इंप्योरिटी है, कुछ कलर है। हमारा घर का जो विनेगर आप देखते हो या फिर मार्केट से लेके आते हो वो कलरलेस होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। तो अब हमें इसको भी कलरलेस बनाना है, तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे पोटेशियम फेरोसाइनाइड। पोटेशियम फेरोसाइनाइड करेगा ब्लीचिंग। ब्लीचिंग मतलब क्या, जो भी इंप्योरिटी है, जो भी कलर है, उसको वो डिस्ट्रॉय कर देगा। तो हमें एसिटिक एसिड कैसा मिल जाएगा, अभी कलरलेस मिल जाएगा। ठीक है, चलो फिर मान लो कि इस एसिटिक एसिड के अंदर कुछ हार्मफुल माइक्रोब या फिर कुछ भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म रह गए हैं, तो उनको मारने के लिए हम क्या करेंगे, पाश्चराइजेशन करेंगे। पाश्चराइजेशन मतलब उसको हम बहुत हाई टेम्परेचर तक बॉईल करेंगे, फिर उसको कूल कर देंगे। एंड ये पूरा प्रोसेस होने के बाद हमें जो एसिटिक एसिड मिला है इसके अंदर हम सल्फर डाइऑक्साइड गैस का कुछ क्वांटिटी, थोड़ा सल्फर डाइऑक्साइड ऐड करेंगे as a preservative, so that हमारा विनेगर जो है वो खराब ना हो। एंड फाइनली इसको बॉटल में पैक करके बेचने गए तो विनेगर बन चुका। काफी लंबा सा अजीब सा टेढ़ा मेढ़ा प्रोसेस दिया हुआ है, लेकिन इसको फ्लो चार्ट के फॉर्म में अगर आप लिखते हो step by step, first fermentation ethanol, second fermentation acetic acid plus by product, फिर उसका रेयरफैक्शन होके एसिटिक एसिड सेपरेट हुआ, फिर उसमें पोटेशियम फेरोसाइनाइड डाल के उसका ब्लीचिंग किया, फिर उसका पाश्चराइजेशन किया, फिर उसमें सल्फर डाइऑक्साइड गैस ऐड किया, तब जाके क्या बना, विनेगर बन गया। ऐसी प्रोसेस है, समझी? आई होप समझी। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। चलो फिर बात करते हैं Soya Sauce की। नाम से आपको पता चल गया होगा, Soya Sauce मतलब सोयाबीन से बनाया जाता है। देखो बड़े-बड़े ड्रम्स हैं, उसके अंदर Soya Sauce बनाया जा रहा है। It is a traditional Chinese product, हजारों सालों से चाइना में बनाते आ रहे हैं एंड अब तो पूरे वर्ल्ड में सब जगह यूज किया जाता है। तो Soya Sauce बनाने के लिए मुझे चाहिए तीन चीजें। एक तो हम लेंगे व्हीट फ्लावर, गेहूं का आटा, राइस फ्लावर, चावल का आटा एंड सोयाबीन। इन तीनों को मिक्स करके इनको पानी के अंदर डाल देंगे एंड इनका क्या करेंगे, fermentation using a fungus. Fermentation using a fungus. Fungus का नाम क्या है, एस्परजिलस ओराइजे। प्यार से बोलो एस्परजिलस ओराइजे। ए कैपिटल है, ओ स्मॉल है, एस्परजिलस ओराइजे। अंडरलाइन करना, 5 बार लिखना तो नाम भी याद हो जाएगा, स्पेलिंग भी याद हो जाएगा। चलो ये हो गया Soya Sauce का कहानी यहां समाप्त। थोड़ा सा आगे जाते हैं। Production of beverages, beverages मतलब ड्रिंक्स। अभी इस साल के लिए ये जो चार्ट है इसका that is reduced, इसके ऊपर बेस्ड कोई भी क्वेश्चंस नहीं आएंगे, बट फिर भी पढ़ लेते हैं, कोई नुकसान नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, पैसे थोड़ी जा रहे तुम्हारे, ठीक है। चलिए, तो चार्ट में 4 कॉलम्स दिए हुए हैं, fruit, microbe, role of microbe and beverage. तो सबसे पहला फ्रूट लेते हैं, कैफिया अरेबिका। फ्रूट का नाम सुन के पढ़ के आपको थोड़ा ऐसा लगा रहेगा कैफिया अरेबिका कॉफी, मतलब इसको यूज करके कॉफी बनाया जाएगा आगे, राइट। तो यहाँ पे माइक्रोब कौन सा यूज किया है, देखो लैक्टोबैसिलस ब्रेविस, लैक्टोबैसिलस ब्रेविस। इस माइक्रोब का काम क्या है, role of the microbe, separating seed from fruit, ऐसा टेक्स्ट बुक में दिया है। एक्चुअली में क्या होता है मैं आपको बताता हूं। जो हमारा कॉफी का बीन है, कॉफी का सीड होता है ना, उसके ऊपर एक कवरिंग होती है जिसको बोलते हैं म्यूसिलेज। उस कवरिंग को डिग्रेड करने का काम, ब्रेक करने का काम ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म करता है by the process of fermentation, ठीक है। वो कवरिंग तो ब्रेक हो जाएगी, at the same time coffee का फ्लेवर एंड उसका अरोमा, उसका जो सुगंध आता है, ये सारी चीजें भी डेवलप होती हैं, एनहांस होती हैं because of the fermentation process. Text book में क्या दिया है, separating seed from fruit. Actually में क्या होता है, सीड के ऊपर की कवरिंग को ब्रेक करता है वो, ठीक है। And finally name of the beverage क्या मिलेगा हमें, कॉफी, कॉफी मिलने वाली है, ओके। दूसरा fruit Theobroma cacao. Theobroma cacao, cacao ये नाम सुन के कोको चॉकलेट ऐसा नहीं लग रहा है, तो इससे चॉकलेट बनाई जाएगी। चलिए माइक्रोब कौन सा यूज हो रहा है यहाँ पे, 4 टाइप के फंगस हैं, Candida, Hansenula, Pichia, Saccharomyces. Candida, Hansenula, Pichia, Saccharomyces. And ये फंगस मिलके, ये सारे माइक्रोब्स मिलकर क्या करेंगे भाई, रोल क्या है इनका, separating seed from fruit. Same चीज दी हुई है टेक्स्ट बुक में, लेकिन एक्चुअली में क्या होगा, कोको का जो सीड है उसके ऊपर भी कवरिंग होगी म्यूसिलेज, उसको ब्रेक करने का काम, डिग्रेड करने का काम ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स करेंगे बाय फर्मेंटेशन। एंड वापस यहां पे भी flavour and aroma will develop, will enhance, ठीक है। तो लास्ट में क्या मिलेगा ये सब करने के बाद, बेवरेज कोको, कोको मतलब चॉकलेट। फिर तीसरा फ्रूट यहां पे हमें दिया हुआ है ग्रेप, ग्रेप से बनता है वाइन, आपको भी पता है। चलो तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा यूज करना है, हमारा प्यारा दुलारा सैकरोमाइसिस सेरिविसिए। क्या करता है, क्या करता है, रोल ऑफ माइक्रोब क्या है, फर्मेंटेशन। ग्रेप जूस के अंदर जो शुगर है उसका क्या बना देगा, अल्कोहल बना देगा, करेक्ट। तो हमें क्या मिलेगा, name of the beverage wine.
एंड लास्ट एक और फ्रूट लेते हैं, एप्पल। एप्पल के जूस से भी एक अल्कोहलिक ड्रिंक बनाया जा सकता है। तो यहां पे हम माइक्रोब कौन सा यूज करेंगे, देखिए सैक्रोमाइसिस सेरेविसी हमारा yeast. Role of the microbe क्या करने वाला है? फर्मेंटेशन करेगा, एप्पल जूस को फर्मेंट करेगा, उसमें भी जो शुगर है उसका अल्कोहल में कन्वर्जन करेगा। And name of the beverage देखिए क्या है, साइडर। सिडर भी बोल सकते हैं, साइडर भी बोल सकते हैं, आपके ऊपर है जो बोलना है बोलिए। सिडर इज अल्कोहलिक, लेकिन इसके ही अल्कोहल को, एथेनॉल को अगर कन्वर्ट करके एसिटिक एसिड बनाया जाए तो एक और प्रोडक्ट बन जाता है, एप्पल सिडर विनेगर। तो दोनों चीजें अलग हैं, सिडर अल्कोहलिक है, इसका ही अगर एसिटिक एसिड बने तो एप्पल सिडर विनेगर बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा छोटा सा चार्ट Production of beverages का। चलिए आगे जाते हैं। केमिकल इंडस्ट्री में बहुत सारे केमिकल रिएक्शन होते हैं एंड उन रिएक्शंस को स्पीड अप करने के लिए, फास्ट करने के लिए क्या यूज किया जाता है? Catalysts, correct. Chemical catalysts they are used in industries to speed up the reactions. लेकिन आपको एक बात बताऊं, ये जो कैटलिस्ट है ना बहुत ही गंदे हैं, बहुत ही प्रॉब्लम्स हैं इनके, बहुत ही सारे डिसएडवांटेजेस हैं। तो आजकल इंडस्ट्री के अंदर केमिकल कैटलिस्ट के जगह पर हम microbial enzymes यूज करते हैं। Before you understand what are microbial enzyme, पहले एंजाइम का मतलब समझ लीजिए। Enzymes are bio catalysts. Simple example देता हूं, हमारे बॉडी के अंदर, हमारे बॉडी के हर एक सेल के अंदर बहुत सारे रिएक्शन हो रहे हैं, glycolysis, Krebs cycle, ETC reaction हमने पढ़ा है ना। इन सारे रिएक्शंस को स्पीड अप करने के लिए हमारा बॉडी भी कैटलिस्ट बनाता है और उस कैटलिस्ट को हम क्या बोलते हैं? एंजाइम्स बोलते हैं। एंजाइम्स तुम्हारे बॉडी के अंदर के रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं। सिंपल भाषा में एंजाइम क्या है? लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर के कैटलिस्ट, बायो कैटलिस्ट। बायो मतलब क्या? Living organism, simple. तो माइक्रोबियल एंजाइम क्या है? जिस तरह से मेरा बॉडी एंजाइम बनाता है, कुछ उसी तरह से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी एंजाइम बनाते होंगे फॉर रिएक्शंस। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिस एंजाइम को प्रोड्यूस करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Microbial enzymes. सिंपल है पॉइंट। माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने जिस एंजाइम को प्रोड्यूस किया उसको मैं क्या बोलूंगा? Microbial enzyme. And these micro microbial enzymes, इनको इंडस्ट्रीज में अलग-अलग टाइप के रिएक्शंस करने के लिए यूज किया जाता है। तो पहले हम इनका एडवांटेजेस समझ लेते हैं, ठीक है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहला advantage, they are active at low temperature, pH and pressure. ये जो एंजाइम है वो लो टेम्परेचर पे, न्यूट्रल पीएच पे एंड लो प्रेशर पे काम करते हैं। मतलब इनको एक्टिवेट करने के लिए मुझे बहुत सारी एनर्जी नहीं देनी पड़ती।
ठीक है ना। हाई टेम्परेचर के लिए मुझे एनर्जी देना पड़ेगा, तो यहाँ पे lot of energy is not required, तो हमारा एनर्जी कंजम्पशन, हमारा खर्चा कम हो जाएगा। एक बात। दूसरी बात, ये एंजाइम्स इंस्ट्रूमेंट्स को खराब नहीं करते, इंस्ट्रूमेंट्स का करोजन या फिर इरोजन नहीं होने देते। So there is no erosion. Erosion मतलब क्या? कोरोजन, इंस्ट्रूमेंट का खराब हो जाना। सो दैट इज वाई हमें कोई स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स की जरूरत नहीं है। Erosion proof instruments are not required. महंगे वाले इरोजन प्रूफ इंस्ट्रूमेंट लेने की जरूरत नहीं है, तो हमारा खर्चा और कम हो रहा है, बराबर है। दो बातें समझ में आ गई। फिर ये जो एंजाइम है, they carry out specific process, मतलब मुझे जो प्रोडक्ट चाहिए सिर्फ वही प्रोडक्ट बनेगा। उस प्रोडक्ट के साथ साथ by product, waste product, extra product, ये सारी चीजें नहीं बनेंगी, करेक्ट। स्पेसिफिक प्रोसेस मतलब स्पेसिफिक जो प्रोडक्ट चाहिए वही मिलेगा। Unnecessary by products are not formed, ठीक है। कहानी समझो, एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं बना, सिर्फ मेन प्रोडक्ट बना, तो उस मेन प्रोडक्ट का बहुत ज्यादा प्योरिफिकेशन करने की भी जरूरत नहीं है। तो एक और फायदा क्या होगा, expenses on purification are minimised. Purification का भी जो खर्चा आता है प्रोडक्ट को प्योरीफाई करने का, वो भी थोड़ा मिनिमाइज हो जाएगा, तो कॉस्ट और कम हो जाएगी। एंड एक लास्ट बात, these enzymes they are reused, इनको हम रिसाइकल कर सकते हैं, वापस यूज कर सकते हैं, इनको फेंकने की या फिर डिकम्पोज करने की भी जरूरत नहीं है। सिंपल कहानी समझ गई। They are active at low temperature, pH and pressure. Erosion नहीं करते तो इरोजन प्रूफ इंस्ट्रूमेंट्स की जरूरत नहीं है। स्पेसिफिक प्रोसेस कैरी आउट करते हैं, अननेसेसरी बाय प्रोडक्ट नहीं बनाते, प्योरिफिकेशन का खर्चा कम हो जाता है, and they are reusable. And हमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, देखिए थोड़ी ये भी अजीब अजीब नाम है, इसमें से दो तीन एग्जाम्पल भी अगर आप बाय हार्ट कर लेते हो या फिर याद कर लेते हो तो काफी है। देखो एक एग्जाम्पल दिया है ऑक्सीडोरिडक्टेजेस। अब इसका मतलब आप थोड़ा इसके नाम पे इसे फिगर आउट कर सकते हो। इस एंजाइम को ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन के लिए यूज किया जा सकता है, करेक्ट। फिर ट्रांसफरेजेस है, इसको फंक्शनल ग्रुप ट्रांसफर करने के लिए यूज किया जाएगा। मतलब याद रखने की कोई भी जरूरत नहीं, मैं तो सिर्फ ऐसे ही बता रहा हूं बिकॉज मेरे को ज्यादा आता है ना। हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस रिएक्शन करने के लिए यूज किया जाएगा। लाइएजेस है, फिर है आइसोमरेजेस, आइसोमरिज्म रिएक्शन में यूज किए जाएंगे। एंड लाइगेजेस अलग अलग केमिकल को ज्वाइंट करने के लिए यूज किए जाते हैं। दो तीन नाम याद रख लो बस, ज्यादा कुछ नहीं है। Oxidoreductase, transferase, hydrolase, lyases, isomerases, ligases, अजीब अजीब नाम है, ठीक है। तो अब इनका थोड़ा यूज समझ लीजिए। ये जो microbial enzymes है ना, इनको डिटर्जेंट्स के अंदर मिक्स किया जाता है। आपका जो सर्फ एक्सेल है, टाइड है, एरियल है, जो घर पे आप यूज करते हो, उसमें कुछ ब्लू कलर का, येलो कलर का, ऑरेंज कलर का पार्टिकल्स होता है। वो पार्टिकल्स एक्चुअली एंजाइम्स है।
क्यों ऐड करना पड़ा, रीजन समझ लो। मान लो कि आप हॉट चॉकलेट पी रहे थे और वो चॉकलेट का ड्रिंक आपके टी शर्ट पे गिर गया, तो पूरा चॉकलेट ब्राउन ब्राउन आपके टी शर्ट पे चिपक गया। अब इस चॉकलेट में कुछ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट ये सारी चीजें होंगी एंड उसको आप जितना चाहे पानी से धो लो वो निकलने वाला नहीं है। तो ये एंजाइम्स क्या करेंगे, वो उस, उस चॉकलेट के अंदर का कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, इन सारी चीजों को ब्रेक करने में हेल्प करेंगे। फिर आप उसको साबुन से और पानी से धो तो वो पूरा दाग इजीली निकल सकता है। एक बात हो गई। प्लस हमारे एंजाइम्स लो टेम्परेचर पे एक्टिव हैं, मानते हो? तो एक कपड़ा धोने का काम हम ठंडे पानी में भी कर सकते हैं, गर्म पानी अलग से बनाने की जरूरत नहीं है। So the process of dirt removal, कपड़ा धोने का काम लो टेम्परेचर भी किया जा सकता है। बात समझ में आ गई? एक लास्ट आपको यूज बता देता हूं यहां पे, use of microbial enzyme. Cornflour होता है ना, मक्काई का आटा, कॉर्नफ्लावर के अंदर होता है बहुत सारा starch. Starch is a complex carbohydrate. अगर उस कॉर्नफ्लावर के अंदर हम दो bacteria का microbial enzyme ऐड करें, बैसिलाई bacteria का नाम दिया है एंड स्ट्रेप्टोमाइसिस, ये दोनों microbial enzymes मुझे देंगे। तो कॉर्नफ्लावर के अंदर का जो स्टार्च है उसका ब्रेकडाउन होगा एंड स्टार्च ब्रेक होने के बाद मुझे क्या मिलेगा, ग्लूकोज का सिरप एंड फ्रुक्टोज का सिरप। थोड़ी सी प्रोसेस और कॉम्प्लिकेटेड है, हम तो एकदम बेसिक पढ़ रहे हैं, ठीक है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, सिर्फ इतना याद रखेंगे कॉर्नफ्लावर के अंदर क्या था, स्टार्च। स्टार्च का ब्रेकडाउन किया जाएगा using microbial enzymes from bacilli and streptomyces bacteria से, एंड आफ्टर दैट ब्रेकडाउन मुझे दो चीजें मिलेंगी, ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज। ठीक है, बेसिक बेसिक बातें समझ में आ गई। प्लस ये जो microbial enzymes हैं वो बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज किए जाते हैं, paper industry, leather industry, rubber industry, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो गया। तो यहां होती है तुम्हारी पूरी microbial enzymes की कहानी समाप्त। आई होप सारे कंसेप्ट समझ में आए हैं यार, थोड़े अजीब अजीब कंसेप्ट हैं, अगर नहीं भी आए हैं तो कमेंट्स में डाल दो यार, जैसे टाइम मिलेगा उसका मैं जवाब दे दूंगा। कोशिश तो पूरी करता हूँ सारे जितने सारे कमेंट्स हैं उनका रिप्लाई करने की, आंसर करने की, right. And as usual thank you very much for watching.